Hi everyone, welcome again, I am Raghunath. So इस वीडियो के अंदर हम लोग theme के ऊपर डिस्कशन करेंगे। theme क्या होता है और उसको कैसे हम लोग मिल सकता है theme, और theme को कैसे एक्टिव कर सकते हैं, सारी चीज़ के ऊपर इस जो टॉपिक रहेगा theme इंस्टॉलेशन के ऊपर रहेगा। तो पहले हमें पता चलना चाहिए what is theme. जैसे आप कोई भी प्रोग्राम पकड़ लीजिए, कोई भी फंक्शन हो रहा है, कोई भी प्रोजेक्ट चल रहा है, उसका पहले एक theme बनाया जाता है। Let it आपका एक कॉलेज में प्रोग्राम है तो वहाँ पे कौन सा theme यूज किया जाता है, शादी जब होता है मंडप कैसे theme बनाया जाता है, तो वहाँ पे स्नोफॉल का एक दे सकते हैं, कुछ भी theme दे सकते हैं, जैसे कि क्रिसमस theme यूज कर सकते हैं। सारी चीज़ क्रिसमस के ऊपर जो यूज होता है उसी तरह रहता है। मतलब पर्टिकुलरली क्या होता है ना, एक कैटेगरी हम लोग बनाए देते हैं, कैटेगरी ऑफ प्रोजेक्ट हो जाता है। जैसे मैं मेडिकल theme यूज करता हूँ, मेडिकल मतलब वहाँ पे मुझे ऑप्शन चाहिए मेडिसिन सेलिंग का, डॉक्टर अपॉइंटमेंट बुकिंग का, अपॉइंटमेंट बुकिंग का, ये सारी चीज़ रहना चाहिए, प्रिस्क्रिप्शन सेटअप का रहना चाहिए। जब मैं एजुकेशनल theme यूज़ करता हूँ उसका मतलब होना चाहिए स्टूडेंट डाटाबेस, स्टूडेंट एग्जामिनेशन रहना चाहिए, स्टूडेंट कोर्स, टीचर का प्रोफाइल पेज, ये सारे रहता है क्या कैटेगरी। जब हम लोग क्या करते हैं ई कॉमर्स theme यूज करते हैं, वहाँ पे प्रोडक्ट रहना चाहिए, प्रोडक्ट पेज डिजाइन रहना चाहिए, ई कॉमर्स रहना चाहिए, जो ई कॉमर्स के लिए ज़रूरी रहता है उस तरह रह जाता है। तो Wordpress प्रोवाइड करता है टू टाइप ऑफ theme. एक आप खुद ही बना सकते हैं, विथआउट theme में भी आप वेबसाइट बना सकते हैं, विथआउट theme पे भी आप कंप्लीट वेबसाइट बना सकते हैं एलिमेंटर के थ्रू। आप कोई भी पेज बिल्डर यूज कर सकते हैं, कोई भी ई कॉमर्स डायरेक्ट प्लगइन मिल जाता है, आप यूज कर सकते हैं। बट जब theme हम लोग यूज करते हैं वहाँ पे क्या होता है ना, पर्टिकुलरली सारी चीज़ वहाँ पे कनेक्टेड होके रहता है और हम लोग को ज़्यादा चीज़ परेशानी होना नहीं पड़ता है। But as a WordPress developer आपको ये पता भी होना चाहिए मैं इस यूज कर पाऊँगा या नहीं। तो हो सकता है, ऐसे नहीं है कि मिल जाता है, प्लगइन मिल जाता है। जैसे हम लोग ई कॉमर्स बनाया, वहाँ पे कुछ प्रोफाइल पेज अपॉइंटमेंट बुकिंग का सिस्टम डालना है, मैं प्लगइन यूज कर लूँगा, तो हो सकता है, ऐसे कोई बात नहीं। तो Wordpress जो प्रोवाइड करता है two type of theme WordPress provide करता है। जैसे कि आपका एक फ्री theme रहता है जो Wordpress के अंदर आपको मिल जाता है, और एक डॉट ओ आर जी से मिल जाता है, और एक रहता है प्रीमियम प्लगइन, हमें खरीदना पड़ता है। तो प्रीमियम प्लगइन बहुत मज़ेदार होता है, प्रीमियम प्लगइन के अंदर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाता है, बट फ्री के अंदर इतना नहीं मिलता है। और प्रीमियम के अंदर स्पीड ऑप्टिमाइज हो जाता है ऑटोमेटिकली, आपको डेमो मिल जाता है बहुत सारे, और जो चेकआउट पेज वगैरह सारी चीज़ वहाँ पे रहता है। बट आप फ्री में भी यूज करके काम शुरुआत कर सकते हैं। बट इस वीडियो में मैं आप लोग को प्रीमियम प्लगइन भी कोर्स के अंदर दूंगा, तो वरीड मत होइए। आपको दस पंद्रह प्रीमियम प्लगइन दे दूंगा जो ई कॉमर्स के लिए, जो कैटेगरी कैटेगरी वाइज हर कैटेगरी में एक एक टॉप theme आपको दे दूंगा। तो आप theme फॉरेस्ट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई अलग बहुत सारे वेबसाइट है, एलिमेंटर इवेंटो स्टूडियो से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वही theme फॉरेस्ट का इवेंटो स्टूडियो है। तो बहुत सारे जगह में आपको प्रीमियम theme मिल जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा theme कैसे अपलोड करना है और फ्री theme को कैसे यूज करना है। Thank you, thank you so much.